नमस्कार आप देख रहे हैं HC News और Corona Update के साथ मैं हूँ निशा कशब केंद्री स्वास्तिवं परिवार कल्यान मंत्राले द्वारा जारी आंकलों के मताबिक पिछे 24 गंटी के दौरान देश में 6,531 नई मामले सामने आए 315 लोगों की जान गई जबकि 7,141 लोग इस वीमारी से ठीक हुए हैं पिछे 24 गंटी के दौरान सक्रीय मामलों की संख्या में 925 की कमी है जिससे सक्रीय मामलों का अंकला घट कर 75,841 पर पहुँच गया इस समय केरल में सबसे ज़्यादा 23,372 मामले सक्रीये हैं महराष्ट में 13,492, परश्री मंगाल में 7,450, करनाटक में 7,447 और तमिल नाड़ों में 6,629 मामले अभी भी सक्रीये हैं देश में कोरोना वारस के नए वेरियंट ओमिक्रोन से संक्रमन के मामले तेज से बढ़ रहे हैं रवीवार को कही राज्वो में इस वेरियंट से संक्रमित मरीजों का पता चला जिसके बाद देश में ओमिक्रोन से संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ कर 492 हो गई है केरल में आज ओमिक्रोन के 19 नए मामने सामने आए वही महराश में रवीवार को ओमिक्रोन के 31 नए केस सामने आए हैं मद्यप्रदेश, हर्याना, गुजरात और उतरप्रदेश सरकार ने नाइट कर्फ्यू लगा दिया है। वहीं दिल्ली में भी सोमवार यानि कि आज से नाइट कर्फ्यू लागू होगा। ये तो थी पूरे दिन की कोरोना अपडेट। ऐसे ही कोरोना अपडेट और कोरोना से जुड़ी लेटस जानकारी के लिए देखते रहे हैं असे न्यूस, धन्यवाद।